हम वैलिडिटी ऑफ टूल्स के कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हुए उसमें जो पहला वैलिडिटी एविडेंस हमने कहा था कि Content Validity होनी चाहिए किसी भी टूल में, उसकी बात को आगे बढ़ाते हैं। और Content Validity से मुराद ये है कि फ़र्ज़ कर लीजिए कि मैं कोई एक कॉन्सेप्ट मेजर करना, मैंने एक टूल बनाया जो आपकी टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस को मेजर करना चाहता है, तो अब मुझे अपने क्वेश्चनर को बनाते वक्त ये इंश्योर करना है, यकीनी बनाना है कि इफ़ेक्टिव टीचिंग को नापने के लिए जिन चीज़ों को मेजर करने की ज़रूरत है वो मैं लिटरेचर से आइडेंटिफाई कर चुका हूँ। अब जब सवालात बनाऊँ तो मेरे सवाल उन तमाम चीज़ों का अहाता करते हों, उसको कवर करते हों जिन चीज़ों के मिलने से टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस का पता चलता है। सो Content Validity में बुनियादी तौर पे हम इंश्योर करते हैं कि एक एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन हो, और एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन किस बात की, जिसको मैं मेजर करना चाहता हूँ, टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस को मेजर करना चाहता हूँ, तो इत-, मेरे सवालात इतने वसी हों कि उस कॉन्सेप्ट में मौजूद चीज़ों को ठीक तरह से मेजर कर सकें, सवालों की तादाद इतनी हो और वो उसकी तमाम पहलुओं को कवर करते हों। तो हम कहेंगे कि इस सूरत में जो टूल बनता है वो कंटेंट वैलिड होता है, यानी उसने अपना उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड जितना भी दायरा कार था उसमें मौजूद तमाम चीज़ों का, कॉन्सेप्ट्स का अहाता कर लिया, उन तमाम चीज़ों के मुख्तलिफ़ पहलुओं को नाप लिया, यानी जो चीज़ें भी टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस के लिए ज़रूरी थी वो उसने सारी अपने सवालात में शामिल कर ली। तो हम कहेंगे कि इसके नतीजे में जो टूल बनेगा वो कंटेंट वैलिड होगा। कंटेंट वैलिड होने का फिर देखिए ताल्लुक किस बात से हुआ कि मैं सबसे पहले जिस चीज़ को नापना चाहता हूँ अपने टूल में उसके मुख्तलिफ पहलुओं की आइडेंटिफिकेशन करूँ। ये काम आप लिटरेचर के ज़रिए करते हैं। जब आप लिटरेचर रिव्यू कर रहे होते हैं तो आपको पता चलता है कि टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस किसको कहते हैं। मिसाल के तौर पे मैं अगली स्लाइड पे आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ वजाहत से। Let's say कि मैंने एक क्वेश्चनर बनाया जो टीचर्स की इफ़ेक्टिवनेस यानी इफ़ेक्टिव टीचिंग को मेजर करने के लिए बना हुआ है। तो मैं सबसे पहले लिटरेचर पढ़ के ये फैसला करता हूँ कि इफ़ेक्टिव टीचिंग देखनी हो कि किसी शख्स की टीचिंग इफ़ेक्टिव है या नहीं, तो मुझे क्या देखना पड़ेगा। तो उसमें उसकी क्लास मैनेजमेंट की स्किल्स हैं, उसकी लेसन प्लानिंग की स्किल्स हैं, उसकी स्टूडेंट एंगेजमेंट की स्किल है कि स्टूडेंट को इन्वॉल्व कितना कर सकता है, और कम्युनिकेशन स्किल है। ये मैंने चार चीज़ें मिसाल के तौर पे लिखी हैं। आप मुख्तलिफ़ किताबें पढ़ें तो आपको टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस के जो कॉन्सेप्ट्स हैं, सब कॉन्सेप्ट हैं या कंटेंट एरियाज़ हैं, वो इससे ज़्यादा नज़र आ सकते हैं। छः, पाँच, छः, सात, दस भी हो सकते हैं। आपने बहुत सारा लिटरेचर पढ़ते हैं तो आपको अंदाज़ा हो जाता है कि टीचिंग इफ़ेक्टिवनेस जो होती है या इफ़ेक्टिव टीचिंग जो होती है किसी की, उसको देखने के लिए क्लासरूम में क्या क्या चीज़ें देखी जा सकती हैं। अब फ़र्ज़ कर लें ये चार चीज़ें थी, तो सबसे पहला स्टेप ये है कि मैं इन चारों को डिफ़ाइन कर दूं। आपके सामने दी गई मिसाल में जैसे आप देखिए क्लासरूम मैनेजमेंट के आगे लिखा होता है the teacher effectively maintains a positive classroom environment. अब मैंने ये उसका दायरा कार तय कर दिया। पहला स्टेप क्या था कि इफ़ेक्टिव टीचिंग के मैंने इस मिसाल के हिसाब से चार एरियाज आइडेंटिफाई किए कि मैं कब कहूँगा कि टीचर इफ़ेक्टिव टीचिंग कर रहा है, जब उसकी क्लास मैनेजमेंट अच्छी होगी, जब वो लेसन प्लानिंग करके आएगा, जब वो स्टूडेंट्स को एंगेज कर सकेगा, जब उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होंगी, तो मैं कहूँगा ये इफ़ेक्टिव टीचर है। अब इन चार को फिर एक एक करके मैंने डिफ़ाइन कर दिया कि इनका मतलब क्या होता है। जब हम कहते हैं स्टूडेंट एंगेजमेंट तो इसका मतलब है कि टीचर ऐसे तरीके जानता है, ऐसी स्ट्रेटजीज जानता है कि क्लासरूम में स्टूडेंट्स को लर्निंग के प्रोसेस में कैसे इन्वॉल्व करना है। अब ये उसका मैंने स्टूडेंट एंगेजमेंट का स्कोप तय कर दिया, उसका दायरा कार बता दिया। जो भी स्कोप बताया इस सारे को अब मैंने क्वेश्चंस की, स्टेटमेंट्स की शक्ल में कन्वर्ट करना है, क्योंकि सवाल नामे में तो सवाल लिखे होंगे, ये डेफिनेशंस तो नहीं होंगी। तो अब मैंने इनको सवालात में इस तरह से कन्वर्ट करना है कि जो बात मैंने इसके स्कोप में बयान की वो सारी बात उस सवालों के ज़रिए से कवर हो जाए। तो आप देखिए कि मैं इन चारों के बारे में सवालात बनाऊंगा और जब वो दी गई डेफिनेशन को कवर कर लेंगे तो इसका मतलब ये होगा कि अब मैंने इफ़ेक्टिव टीचिंग के कंपोनेंट वन क्लासरूम मैनेजमेंट को अपने सवालात के ज़रिए से कवर कर लिया। इसी तरह बाकी तीनों पे भी सवाल बनेंगे और जब इन सारे सवालों को मैं इकट्ठा कर दूंगा तो एक क्वेश्चनेयर बन जाएगा, जिस क्वेश्चनेयर में मुझे ये यकीन होगा कि इसने इफ़ेक्टिव टीचिंग से मुतल्लिक जो ज़रूरी बातें थीं उन तमाम का पूरी तरह से अहाता कर लिया। जब मैं ये टूल बना लूँगा तो फिर मैं इसको सिर्फ अपने लिटरेचर रिव्यू और अपनी जो मेरी समझ बूझ है उस पर नहीं रुकूंगा, मैं उस टूल को एक्सपर्ट्स को दे दूंगा रिव्यू के लिए। एक्सपर्ट्स उसके अंदर कुछ एडिशन डिलीशन कर देंगे, मेरे पास वापस आ जाएंगे, तो मैं उनमें से जो एक्सपर्ट्स के ओपिनियन के मुताबिक दुरुस्त आइटम्स हैं वो सेलेक्ट कर लूँगा, जो नहीं दुरुस्त हैं उनको दुरुस्त करने की कोशिश करूँगा और जो वो समझते हैं नहीं रेलेवेंट उनको निकाल दूंगा।
उसके बाद फिर मैं, इसका मतलब है एक्सपर्ट के ओपिनियन और लिटरेचर से आई हुई चीज़ दोनों के दरमियान एक तरह का सिंक पैदा करूँगा, उनके दरमियान अलाइनमेंट पैदा करूँगा। उसकी बुनियाद पे मैं आइटम सेलेक्ट करके एक टूल बना लूँगा, उसको पायलट करूँगा लोगों पे। पायलट करने के बाद उसके डाटे को एनालाइज करके और मैं उस वक़्त तक ये प्रोसेस रिपीट करता रहूँगा जब तक मुझे ये यकीन नहीं हो जाता कि सिलेक्टेड आइटम्स क्लियरली लिखे हुए हैं और कंटेंट को कवर करते हैं जो कंटेंट मैंने लिटरेचर से आइडेंटिफाई किया था कि इफ़ेक्टिव टीचिंग का ये कंटेंट होता है। अगर आप ये प्रोसेस पूरा करेंगे टूल बनाते वक्त तो आपका टूल जो होगा वो कंटेंट वैलिड हो जाएगा। आप देखिए कि हम अक्सर औकात जब क्वेश्चनर बनाते हैं आप लोग अपनी रिसर्च में, तो इसका मतलब ये हुआ कि स्टार्टिंग पॉइंट क्वेश्चनर का फिर सवालों की स्टेटमेंट्स लिखना नहीं है। अपने जो जिस कंस्ट्रक्ट को आप देख रहे हैं उसको, यानी इफ़ेक्टिव टीचिंग है तो आप उसको पहले डिफ़ाइन करें, उसके सब कंस्ट्रक्ट्स आइडेंटिफाई करें, जो उसके कंटेंट एरियाज़ हैं वो आइडेंटिफाई करें, उन कंटेंट एरियाज़ को सवालात में कन्वर्ट करना आप सीखें। तो इसके नतीजे में ये इंश्योर हो जाता है कि आप जिस चीज़ को मेज़र करने लगे थे आपने उसका कंटेंट मुकम्मल तौर पे अपने सवालात के ज़रिए से कवर कर लिया है। ऐसा टूल जो इन प्रिंसिपल्स को इस्तेमाल करके बनेगा, बहुत इम्कान है कि वो कंटेंट वैलिड होगा।